नमस्कार, Asia News India में आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
महाराष्ट्र के बुल्ढाना जिले में एक धार्मिक कार्यक्रम के दौरान प्रसाद खाने के बाद 300 से ज्यादा लोग बीमार पड़ गए। इनमें महिलाएं और बच्चे भी शामिल हैं। मामले का वीडियो भी सामने आया है। इसमें दिख रहा है कि एक अस्पताल के बाहर सड़क पर कई मरीजों का इलाज किया जा रहा है। स्लाइन की बोतलें पेड़ों से बंधी रस्सियों से लटकाई गई है। जिला कलेक्टर किरण पाटिल ने बताया कि यह घटना मंगलवार की है। सोमथाना गांव में हरिनाम नाम का साप्ताहिक धार्मिक आयोजन हुआ था। मंगलवार की रात 10 बजे सोमथाना खापरखेड़ गांवों से करीब 500 श्रद्धालु प्रसाद लेने के लिए मंदिर आए। प्रसाद खाने के बाद उन्हें पेट दर्द और उल्टी की शिकायत हुई। बीमार पड़े लोगों को बीबी गांव के एक अस्पताल में ले जाया गया, लेकिन बेड की कमी को देखते हुए ज्यादातर मरीजों का इलाज अस्पताल के बाहर सड़क पर करना पड़ा। पेड़ों से बांधी गई रस्सियों पर स्लाइन की बोतलें लगाई गई। जिला कलेक्टर किरण पाटिल ने कहा कि सभी मरीजों की हालत स्थिर है और उनमें से ज्यादातर को बुधवार को छुट्टी दे दी गई। उन्होंने आगे कहा कि मेडिकल इमरजेंसी की स्थिति होने पर डॉक्टरों की एक टीम को एम्बुलेंस और अन्य आवश्यक उपकरणों के साथ तैनात किया गया है। उन्होंने आगे कहा कि प्रसाद के नमूने की जांच की जाएगी।
इसी के साथ बने रहिए Asia News India के साथ। धन्यवाद।